परिशापत्र में विद्यार्थियों के अनुकुल बतलाव किये गए है CBSC ने वस्तुनिष्ट प्रश्णों को बढ़ाने का पैसला किया है फिलहाल परिशापत्र में 10 फीसेदी तक वस्तुनिष्ट सवाल होते है बोड के सूत्रों ने बताया हाला कि इस साल वस्तुनिष्ट प्रश्णों की संख्या बढ़ा कर 25 फीस दी तक की जार रही है इससे परिशार्थियों का आत्मयुष्यास बढ़ेगा और उन्हें परिशा में ज्यादा नंबर की मरत मिलेगी अधिकारी ने कहा अगर कोई विद्यार्थी किसी सवाल को लेकर सक्षय में है तो उसके पास सवालों का जवाब देने के लिए 33 फिस्ती ज्यादा सवाल होंगे इस साल परिशार्थी ज्यादा सरनल्चित प्रश्ण पत्रों की अपेक्षा कर सकते है हर पेपर को उपवर्गों में विभाजित किया गया है उदारन के लिए सभी वस्तुनिष्ट प्रश्णों को एक जगह वर्ग में रखा जाएगा इसके बाद ज्यादा नंबर के सवाल एक जगह होंगे अधिकारी ने बताया मौझूदा समय में वस्तुनिष्ट सवालों को छोड़ कर अन्य सवाल वर्गों में नहीं बटे होते और किसी भी क्रम में पूछे जा सकते है विद्यार्थी ज़्यादा विवस्थी तरीके से परिक्षा दे पाएंगे प्रश्णवद्र लीक को रोकने के लिए भी इस बार विशेश कदम उठाए गए है सवेदन शील चीजों को इकटा करने के लिए नियप्त सेंटर सुप्रिटेंडेंट मोबाइल अप्लिकेशन का उप्योग करेंगी जिससे उन पर रियल टाइम में निगरानी की जा सकेगी इस साल करीब 15 लाग परिक्षार्थियों ने 12 वी क्लास की परिक्षा के लिए पंजी करन कराया है वही 10 वी क्लास की परिक्षा के लिए 18 लाग परिक्षार्थी शामिल होंगे परिक्षा 15 फर्वरी से शुरू होगी जो पिछले साल की तुलना में 15 दिन पहले हो रही है वोकेशनल परिक्षा फर्वरी के आखिर तक पूरी हो जाएगी और मार्च में शैशनिक विशय उपर परिक्षा आयोजित की जाएगी तो MNS News लाइक की खबर देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से MNS इंदी आप डाउंलोड करें और हमारी न्यूस के अपडेट पाने के लिए इस चानल को सब्स्राइब करें पहले कंद पायना ना भूले धन्यवाद